हाई फ्रेंड्स वेल्कम तू मैं चैनल थम्नेल में आपको देखके पता चल गया होगा कि मैं किस टॉपिक में बात करने जा रही है यह है ओल्ड प्रोजेक्ट रियूस ठीक है यह मेरा एक पुराना गमचा था पुराना नहीं चल नया गमचा था तो इसको मैंने क्या किया ए पीचे यहां पर ऑटर अटाच कर लिया ब्लैक बॉर्डर और यहां पर कॉलर लगवा लिया यह उपन है यहां पर एक बटन भी आप लगवा सकते है अभ देख सकते हैं उसका और लेंथ इतना ही आया इसमें गमचा का चौरा थोड़ा कम था तो इतना ही आया है तो यह हो तो मैं क्या की इसको यहां से बीच से कट कर ली और जो कपड़ा निकला उसको एक अनार्कालेटियब और पहें और यह हैं कर लिएमेरने इसको अबहरेश चलते हैं यह भी एक नाइटी था इसको मैंने क्या किया यह भी फ्रंट ओपन है यह फ्रंट ओपन है और यहां पे मैंने इसको कॉलर लगवा लिया और यहां पे फ्रंट में एक बॉर्डर अटाइच कर लिया और यह साइट कटिंग है तो देख सकते हैं यहां पे मैंने फ्रंट ओपन रखा है बटन लगाया है उसके उपर यह अटाइच कर लिया यहां तक अटाइच है और यहां से पूरा क्लोज है ठीक है अभी हम चलते हैं मैं आपको एक बना के दिखाती हूं यह यह भी एक है यहा हो ठीक है यह आप देख सकते हैं यह भी एक मेरी नाइकी है यह फुल लेंड है यहां पे थोड़ा फ्लोरल डिजाइन है और यहां इसके नेक में यह स्क्वायर नेक है यहां पे छोटी-छोटी प्लीट लगी हुई थी थोड़ा वीडियो लेंडी हो जाएगा इसलिए मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ यह यहां पे स्लीव लगा हुआ था यह हाफ स्लीव है और यहां पे मैंने कट करके यह फ्लीट निकाल लिये हैं खोल लिये हैं यहां से मैंने कट कर दिये अब यह कैसा डिजाइन होने वाला है यह है देखिए यह पूरा लेंथ है यह पार्ट ये टॉप पार्ट आ जाएगा ये ऊपर से और ये नीचे का पार्ट है ये हम कमर में आएगा मैं आपको मेजर्मेंट दिखा देती हूं और ये यहां से ये इसका स्लीव निकल जाएगा यह दो पार्ट है यहां से इसका स्लीब फुल स्लीब आ जाएगा और यहां पर अगर कपड़ा छोटा पड़ता है तो आप अटैच भी कर सकते हैं यह यहां से देखिए यह मैंने 10 इंच लिया हुआ है 10 इंच 10 इंच और यहां से 2.5 इंच नेक के लिए और सोल्डर लेंथ मैंने लिया है 6.5 इंच और यहां से आर्म होल लिया है जैसे होता है वैसे ही यह मैंने वी सेफ नेक किया है अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि यह देखिए यह मैंने यहां से कट कर लिया है अब यह हो गया इसका स्लीव का पाड़ फुल लेंथ है फुल स्लीव आएगा और यहां से जो कपड़ा चोटा जो पढ़ रहा था यह यहां पे निकल जाएगा देखिए अब यह भी यहां पे यूज हो गया यह जो स्टीच होता है यह वही स्टीच है देखिये और यहां पर यह जुडा हुआ है यह 4-fold में है 4-fold में तो यहां पर इसका साइड स्टीच आ गया है तो यह आपका निकल गया स्लीव देख सकते हैं यहां पर ऐसे ऐसे जाएगा कि टिंग कि ऐसे फिटिंग आएगा इसका ठीक है और यह निकल गया टॉप पाट अब मैं आपको दिखाती हूं यह कैसे बनने वाला है यह आएगा ऐसे ऐसे आएगा यह देखिए यह यहां पर टाच हो जाएगा और यह यहां से टाच होगा और यह जैसा था वैसा यहां पर फोल्ड होगा अब आपको समझ में आ गया होगा अब आपको समझ में आ गया होगा